Good morning everyone, welcome to exam Orbit classes. तो फ्रेंड्स, आज के इस सेशन में पाँच मिनट में टॉप टेन करंट अफेयर के क्वेश्चन रिवीजन करेंगे। सबसे कम समय में सुपर फास्ट रिवीजन इस क्लास में आप सभी का रहता है। सभी परीक्षाओं के लिए यह क्लास बहुत ही महत्वपूर्ण है और आज के इस सेशन में देखेंगे 12 फरवरी से बनने वाले करंट अफेयर के क्वेश्चन। तो अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये क्लास आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। साथ ही में अगर आप सभी को डिटेल से करंट अफेयर पढ़ना है तो सुबह चार बजे करंट अफेयर की क्लास रहती है, जिसमें आप सभी को डिटेल से करंट अफेयर पढ़ाया जाता है। ये जो हमारा सुपर फास्ट रिवीजन होता है, इसमें आपको क्वेश्चन करंट अफेयर के और उनका आंसर बताया जाता है। तो आज का हमारा पहला सवाल है सुपर फास्ट रिवीजन में, खबरों में रही नॉर्ड स्ट्रीम पाइपलाइन किस सागर के नीचे से गुजरती है? तो ये जो पाइपलाइन है ये एक गैस पाइपलाइन है और ये गुजरती है बाल्टिक सागर के नीचे से। राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। अगला सवाल, state of the union address किस देश से संबंधित है? तो स्टेट ऑफ द यूनियन जो एड्रेस है इसका संबंध है अमेरिका से। राइट आंसर होगा option B. Next question, Eagle 44 जिसे हम ओघब 44 भी कहते हैं, किस देश का पहला भूमिगत वायुसेना अड्डा है? तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए, ये ईरान का पहला भूमिगत वायुसेना अड्डा है। अगला सवाल, हाल ही में किस राज्य में एक खाद्य तेल टैंक से तेल के अवशेषों को हटाने के दौरान दम घुटने के कारण सात श्रमिकों की मृत्यु हो गई है? तो फ्रेंड्स ये मामला आया है आंध्र प्रदेश। सही आंसर है ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एयर इंडिया ने कितने नए विमान खरीदने के लिए एयरबस और बोइंग से डील की है? तो फ्रेंड्स एयर इंडिया ने यह समझौता किया है और 500 विमान खरीदे जाएंगे। राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। अगला सवाल है कि अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट के तीनों फॉर्मेट में शतक जड़ने वाले पहले भारतीय कप्तान कौन बन गए हैं? तो तीनों फॉर्मेट में शतक जड़ने वाले पहले भारतीय कप्तान बन गए हैं रोहित शर्मा। राइट आंसर है ऑप्शन ए और रोहित शर्मा को आप सभी पिक में देख सकते हैं। अगला सवाल, नई दिल्ली में मिशन अंत्योदय सर्वेक्षण 2022-23 का जो उद्घाटन है ये किसने किया है? तो फ्रेंड्स इसका उद्घाटन किया गया है गिरिराज सिंह के द्वारा। क्वेश्चन यहाँ से दूसरा बन सकता है कि जो अंत्योदय सर्वेक्षण 2022-23 है ये कहाँ पर हुआ है? तो याद रखेंगे ये नई दिल्ली में हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पत्रकारिता के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान के लिए प्रतिष्ठित राजा राम मोहन राय राष्ट्रीय पत्रकारिता पुरस्कार 2020 के लिए किसे चुना गया है? तो राजा राम मोहन राय राष्ट्रीय पत्रकारिता पुरस्कार दो हज़ार दो हज़ार बीस दिया जाएगा ए बी के प्रसाद को और इन्हें यह पुरस्कार नई दिल्ली में दिया जाएगा। तो सही आंसर होगा ऑप्शन सी।
अगला सवाल, फुटबॉल एशिया कप 2027 की मेज़बानी कौन करने वाला है? तो इसकी मेज़बानी की जाएगी किसके द्वारा? तो याद रखेंगे फ्रेंड्स, इसकी मेज़बानी करेगा सऊदी अरब। 2027 पूछे तो सऊदी अरब, 2023 पूछ ले तो याद रखेंगे कतर इसकी मेज़बानी करेगा। तो राइट आंसर 2027 का होगा सऊदी अरब। अगला सवाल, एशिया की सबसे बड़ी हेलीकॉप्टर फैक्ट्री कहाँ पर है? तो फ्रेंड्स, हाल ही में इसका उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया गया था और ये जो फैक्ट्री है ये कर्नाटक में बनाई गई है, जो कि एशिया की सबसे बड़ी हेलीकॉप्टर फैक्ट्री है। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। अगर डिटेल से इन क्वेश्चन के बारे में जानना है तो कल की क्लास, सॉरी सुबह की क्लास एक बार ज़रूर देख लीजिएगा। चार बजे वाली जो क्लास हुई है उसमें वीकली करंट अफेयर का भी रिवीजन कराया गया है। तो जो लोग डेली करंट अफेयर नहीं देख सकते हैं वो मॉर्निंग वाली आज की क्लास ज़रूर देख लेना। तो फ्रेंड्स, आज का ये सुपर फास्ट रिवीजन आप सभी को कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर क्लास अच्छी लगी हो तो क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।